Learning Markets With Manish में आज हम Nifty और Bank Nifty का कल का डिस्कशन करेंगे। कल Sensex की एक्सपायरी है, कितने दिन तक होगी पता नहीं, लेकिन जब तक है तब तक डिस्कशन कर लेंगे। एंड कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक्स जिनके कारण इंडेक्स में बड़े मूवमेंट होते हैं, जैसे आज सारे स्टॉक्स ही गिर रहे थे तो सारे स्टॉक्स के कारण ही बड़े मूवमेंट हो रहे थे, तो वो डिस्कस कर लेंगे। आज का ये जो ब्लड बाथ हुआ तो उसका रीजन हम क्या एट्रीब्यूट करें वो भी समझने की कोशिश कर लेंगे। अब देखिए क्या होता है ना, नॉर्मल में मार्केट में ना लोगों को ना ब्लेम देने का आदत होता है। अभी क्या करेंगे लोग, ब्लेम क्या देंगे, अरे SEBI ने ना ये डेरिवेटिव एक्सपायरी कम कर दी, इसके लिए मार्केट गिर गया। कोई सेंस नहीं है ये सब फालतू बकवास का, ठीक है। हुआ क्या है, Iran has been dragged into war, ठीक है, मिडल ईस्ट में टेंशन है। ईरान को अगर हटा भी दें, काफ़ी सारे ऐसे हैं वहाँ पे जो हमारा ना, मतलब ओवरऑल अगर आप नोटिस करें तो काफ़ी सारे मार्केट्स हम, अ, हमारा ना वहाँ से बिजनेस कनेक्शन अच्छा खासा है उस एरिया से, वो सब के कारण इफेक्ट है। सेकेंड पॉइंट ये है कि देखिए हमारा मार्केट जब बढ़ रहा था तब कोई रीज़न था क्या? सबसे ज़्यादा जो बुल इन्वेस्टर भी होगा, मान लीजिए 2023 के बिगिनिंग में किसी ने 2024 का क्या टारगेट दिया होगा, हाईएस्ट टारगेट जाए किसी भी का चेक कर लीजिएगा, किसी भी एनालिस्ट का, तो वो 20,000 के प्लस नहीं था। आज हम 26,000 में बैठे हुए हैं, तो अननेसेसरी मार्केट बढ़ा भी है ना। हाँ, अब इन्वेस्टर्स बोलेंगे नहीं वी आर डिफरेंट, अभी और रैली बाकी है एंड ऑल that, वो करते रहिए। बट मैं आपको एक सिंपल सा चीज़ बताऊंगा, जब जब इंडिया में क्राइसिस का समय रहा है तब तब मार्केट इसी तरह बढ़ा है, एंड जब उसके बाद धीरे धीरे क्राइसिस सेटल डाउन होता है मार्केट स्टैग्नेंट हो जाते हैं। जब नाइन्टीज़ में हमारे को ऐसा कंडीशन आ गया था, हमारे पास कुछ पैसा नहीं बचा था, हमको अपना मार्केट ओपन करना पड़ा था for the world. In fact India का सारा गोल्ड हमको प्लेज करना पड़ गया था जस्ट टू सर्वाइव। वो सारा चीज़ जो प्लेज हमको करना पड़ा था, इमेजिन करिए कि उतना कुछ जो प्लेज हम करके रखे हैं एंड ऑल that, उसके बाद वहाँ से हम धीरे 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 इकोनॉमिक रिकवरी में आए। उस समय पता है इंडिया में 1990 में इंडिया का परचेजिंग पावर पैरिटी ऑलमोस्ट समझ लीजिए आप 100 के नीचे चला गया था। जो आज हम पीपीपी में थर्ड रैंक आते हैं ग्लोबली, उस समय हम लेस देन 100 पे चले गए थे। ये हाल हो गया था इंडिया का। एंड इसीलिए शायद मनमोहन सिंह को बहुत रिस्पेक्ट दिया जाता है, whether you are in power और इन अपोजिशन, लोग रिस्पेक्ट देते हैं उनको, इसीलिए देते हैं because उन्होंने उस समय इंडिया की इकोनॉमी को संभाला था। बट उस समय भी मार्केट हाई लगा रहे थे, उस समय हर्षद मेहता का एरर चल रहा था। कट टू 2024, मैं तो बोलता ही हूँ कि आज से 20-25 साल बाद जरूर एक मूवी बनेगी जिसमें स्कैम 2024 डिस्कस होगा। तो अभी पता नहीं क्या चल रहा है, बट जिन लेवल से मार्केट, अच्छा इसका मतलब ये नहीं कि कल मार्केट फिर से गिरेगा। 90% लोगों को यही लगे अरे कल तो फिर से मार्केट गिरेगा, ऐसा नहीं है। कल मार्केट 300 पॉइंट शूट भी कर सकता है।
क्योंकि ये जो गिरा है ना, गिरने में भी लोग पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे क्योंकि हॉलीडे था, आधा तो गैप डाउन खुला, उसके बाद फिर रिकवरी की, तो उतने में कितने लोग शॉर्ट कर पाते हैं। तो पॉइंट वहां पे है, ठीक है। इनफैक्ट हम भी अभी डिस्कस करेंगे कि आज हमने क्या क्या डिस्कस किया, सो that आपको समझ में आया कि live market में हमने कैसे डील किया। इनफैक्ट live market में भी 200 पॉइंट गिरने के बाद मैंने बोला आप प्रॉफिट बुक आउट कर लेते हैं, वहां से भी और 150 पॉइंट गिरा है Nifty भाई, तो मजाक नहीं था। एंड ऐसा कोई भी चीज नहीं हुआ है। अगर गिरना ग्लोबल मार्केट के कारण गिरते तो ग्लोबल मार्केट्स भी गिर रहे होते, हम नहीं गिर रहे हैं उनके कारण। हम इसलिए गिर रहे हैं क्योंकि हमारा वैल्यूएशन अननेसेसरी बहुत हाई है। चाइना जो हमसे इतना ज़्यादा डेवलप्ड है, हमसे 6 टाइम्स ऑफ द जीडीपी है, सब कुछ उसका अच्छा चल रहा है, उसका पी रेशियो चल रहा है 10-11 का, और हम पता नहीं कौन सा सोना उगा रहे हैं जिसमें हमारा पी रेशियो चल रहा है 26-27 का। काफ़ी लोग बोलेंगे पीक पी तो सर 40 का है। अरे मेरे भाई, तुमको यही तो नहीं समझ में आता है कि पीक पी जब होता था उस समय स्टैंड अलोन पी के हिसाब से चलता था, आज कंसोलिडेट के हिसाब से चलता है। तो आज हम ऑलरेडी 40-45 के प्लस होंगे अगर स्टैंड अलोन बेसिस पे चेक कर लो तो। लेकिन नहीं, उतना कौन दिमाग लगाता है। आपको तो जो लोग बरकलाते हैं, बहकाते हैं, buy the dip, buy the dip, buy the dip करते हैं, उसी में आप मजा लूट रहे हैं। तो लूटिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए बाई द डिप करना चाहिए, बट वो डिप तो हो। अब 400 पॉइंट अगर आपको डिप लगता है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बट 10% मार्केट यहां से करेक्ट हो गया तब अगेन कह रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं कल मार्केट फिर से गिरेगा। कल लोग एंट्री नहीं बना पाए हैं, नेक्स्ट एक्सपायरी चालू होगी कल से, एंट्री बनाने जाएंगे लोग, क्या पता वो मार्केट वहां से थोड़ा शूट कर जाए, क्योंकि लोग कोई भी फ्रेश लेवल पे शॉर्ट नहीं करेंगे। लोग सोचेंगे थोड़ा बाउंस मिले शॉर्ट करें, उस बाउंस में शॉर्ट कवरिंग ट्रिगर होगी, क्या पता मार्केट कल फिर से बाउंस कर जाए। मैं चाहता हूं कि मार्केट गिरे, डजेंट मीन कि मैं बेवकूफ हूं। मुझे ये पता है लोगों ने एंट्री नहीं बनाई है नेक्स्ट एक्सपायरी में, जगह ही नहीं मिला ना भाई, आज का ही मैनेज करते रहेगा सब लोग पोजीशन, तो कल का कहां से बनाएंगे। अब कल का जब बन जाएगा पोजीशन, तब उसके बाद फिर से वही कहानी चालू हो जाएगी एंड टक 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 मार्केट गिरने का। और एक चीज और है, देखिए कुछ तो हम खुद के रीजन से गिरेंगे क्योंकि हमने तो कांड कम करके कर रहे नहीं है, अननेसेसरी लग रहा है सारी कंपनी सोना बना रही है, ठीक है, लेकिन वो तो छोड़िए, यूएस इलेक्शंस है नवंबर में, उसके पहले सारे ग्लोबल मार्केट्स करेक्ट करेंगे, ये एश्योर्ड रहिएगा इसके लिए, क्योंकि ट्रंप आते हैं कि कमला हैरिस आती है, इससे बहुत बड़ा फैक्टर रहेगा। क्योंकि ट्रंप क्या है, बिजनेस फ्रेंडली पर्सन है, वेरेस कमला हैरिस का कैसा है, है तो डेमोक्रेट ही, ठीक है। तो डेमोक्रेट्स का एक चीज़ रहता है, टैक्सेशन लो, टैक्सेशन लो, टैक्सेशन लो, जो हमारे यहाँ समझ ही सकते हैं आप लोग, ठीक है। किसके बारे में बोल रहा हूँ बताइए कमेंट सेक्शन में, खाली टैक्स लो, टैक्स लो, टैक्स लो। तो उसके कारण क्या कॉर्पोरेट अमेरिका ना नहीं चाहता है कि डेमोक्रेट्स जीतें, कुछ तो चाहते ही होंगे, बट मोस्टली सब रिपब्लिकन्स वो चाहते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग क्या है, बिजनेस फ्रेंडली पीपल है। इनफैक्ट जब लास्ट टाइम ट्रंप पावर में था ना, उसका सबसे बड़ा अचीवमेंट पता है क्या था? उसने जो इलीगल इमिग्रेशन थे, प्रॉपर इमिग्रेशन वाले हैं उनमें कोई दिक्कत नहीं है भाई, आप डॉक्टर हो, आप सीए हो, आप इंजीनियर हो, आप आओ यूएस, कोई दिक्कत नहीं है उनको। लेकिन आप कुछ भी मतलब ऐसे ही आ गए, मतलब ठेला लगाने के लिए, डाला लगाने के लिए, तो फिर मत आओ भाई। वो उसका लॉजिक था। तो उसने बॉर्डर्स वगैरह सब क्लोज कर दिए, सारे एकदम स्ट्रिक्ट कर दिए। इनफैक्ट डंकी रूट भी ऑलमोस्ट आधा ख़त्म कर दिया था। फिर उसने चाइना के टैरिफ प्रोडक्ट्स पे सैंक्शन लगा दिए थे। सैंक्शन नहीं लगा थे, टैरिफ लगा दिए, तो वहाँ से सामान आएगा, एक्स्ट्रा इंपोर्ट ड्यूटी लेंगे हम, सो that वहाँ के लोकल प्रोडक्ट्स का या फिर अदर देन चाइना का ग्रोथ हो, वो उसकी प्लानिंग थी। तो अगर वो सेम सिचुएशन करता है, it will be good for corporate America. Market वो चाहता है कि वैसा ही हो, बट अगर वैसा नहीं हुआ दिक्कत है। सो लेट्स सी, मार्केट भी वेट एंड वॉच पे रहेंगे, एंड हमारा मार्केट भी थोड़ा सा towards the end of the month तो पैनिक में रहना चाहिए। End of the month and beginning of November थोड़ा सा हमारा भी मार्केट पैनिक में रहेगा। प्लस अभी कुछ कुछ स्टेट इलेक्शंस भी हैं, उनके भी रिजल्ट्स आएंगे, एंड कितना ये लोगों ने, बीजेपी ने अपना पाप का घड़ा भर ही लिया है, तो वो धीरे धीरे सब जगह से साफ हो ही रहे हैं। तो वो पाप का घड़ा जितना इन्होंने भरा है, अब आके भक्त लोग ज्ञान मत लिखिएगा यहाँ पे, क्योंकि कोई ज्ञान सुनने वाला है नहीं आपका। आप तो वो प्रजाति हैं जिसको बोला गया था सौ स्मार्ट सिटी, और उसमें से एक में भी आप नहीं रहते हैं आज के डेट में। तो आप लोग की तो बात ही नहीं करना, क्योंकि वो अनस्मार्ट लोगों का स्मार्ट सिटी है तो जहां आप रहते हो, तो उसकी बात हम नहीं करते हैं, लेट इट बी. सो आते हैं कि क्या डिस्कशन था हमारा, क्या रहेगा डिस्कशन कल के लिए, मार्केट्स को कैसे अप्रोच करना है। थोड़ा सा ब्लड ऑन स्ट्रीट है, पैनिक अराउंड है, बट देखिए अभी चार्ट पे भी दिखाऊंगा ये चीज़ को। क्या होता है ना कि जब भी मार्केट एक राउंड नंबर पहुंचता है तो बुल्स का टारगेट उसका नेक्स्ट राउंड नंबर हो जाता है, बीयर्स का टारगेट इसके नीचे वाला नेक्स्ट राउंड नंबर हो जाता है। तो बीयर्स का टारगेट क्या था, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड पहुंचा है, वो पच्चीस लाना चाहते हैं। बुल्स क्या चाहते हैं, बुल्स आ जाते हैं ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। अब वापस पच्चीस जाएगा तो बुल्स क्या चाहेंगे, छब्बीस लेके जाएं। बीयर्स क्या चाहेंगे, चौबीस लेके जाएं। तो ये फाइट चलती रहेगी। trading में live market में जो होगा उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना है, बट एज एन इन्वेस्टर ये सोचिए आप कि आप जिन लेवल्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं क्या ये जस्टिफाइबल लेवल्स हैं, एंड अगर आपको लगता है कि ये जस्टिफाइबल लेवल है तो किस एंगल से है।
किस पैरामीटर से है? एक पैरामीटर इकोनॉमिक का मेरे को बता दीजिएगा। अरे ठीक है, पाँच साल बाद आप कहिएगा कि एक सब्जेक्ट था इकोनॉमिक्स, बट आज तो है। अब इसका मतलब ये नहीं कि कल फिर मार्केट गिरेगा, पहले ही बताया था, गिर भी सकता है, नो बडी नोज, बट किसी ने एंट्री बनाई नहीं है, थोड़ा बहुत है एंट्री बट ऊपर के पोजीशंस पे है, तो लोग चाहेंगे कि पहले मार्केट ऊपर आए, ऊपर के पोजीशंस में और शॉर्ट हम बनाए, फिर एंट्री करेंगे। समझिए आप वो कंटेक्स्ट समझिए कि लोग अभी चाहते हैं कि मार्केट थोड़ा ऊपर आए ताकि फिर हम शॉर्ट में एंट्री बना पाए। तो please be careful, be vigilant and accordingly अपने करेंगे। पहले आते हैं कि क्या डिस्कशन था अपना, वो देख लेते हैं। ओके, ओहो, देखिए अब ये देखिए सुबह में ऐसे ऊपर शूट किया था, ठीक है, ये जो शूट किया था ना, इस पर मैंने क्या डिस्कशन किया था मैं दिखाता हूँ। मैंने सुबह ऐसे ही मस्ती लिखा, बी एस बी लाइक बहुत कर दी, बहुत देर कर दी मेहरबान आते आते। एनीवेज मैंने नौ आठ पे अपडेट किया, carry forward shorts can book out in opening, fresh shorts अभी रुकिए, पाँच दस मिनट में लेवल अपडेट करूंगा। क्लियर था कि जो भी कैरी फॉरवर्ड शॉर्ट्स हैं ओपनिंग में बुक कर लीजिए एंड फ्रेश शॉर्ट्स का लेवल अपडेट करूंगा। मार्केट वहां से ऑलमोस्ट फोर फिफ्टी से शूट करके सिक्स फिफ्टी तक गया है, दो सौ पॉइंट की रिकवरी थी। अगर आप नहीं बुक कर पाते हैं तो कोई कुछ नहीं कर सकता, बट डिसीजन लेना ज़्यादा जरूरी होता है, ध्यान रखिएगा। निफ्टी बैंक में भी सेम चीज़ था, ये भी यही हुआ, रिकवर किया, फाइव फिफ्टी फाइव सिक्सटी तक गया, ठीक है। फिर मैंने नाइन थर्टी वन पे लेवल अपडेट किए, ये रेंज टूटेगा तो सर्च कर लिए, सर्च करिएगा फॉर ट्रेड फाइव सेवेंटी, सिक्स हंड्रेड और four fifty two, four hundred, five hundred. पहले एक बार सिक्स हंड्रेड के ऊपर गया, पच्चीस तीस पॉइंट दिया, फिर वापस फाइव सेवेंटी के जब नीचे आया तो फाइव सेवेंटी के बाद जब नीचे आया है तो यहाँ से क्लियर गिरते गया गिरते गया गिरते गया, फाइव हंड्रेड पे भी आया। यहाँ पे जब आया है तब मैंने बुकआउट का बोला है इस रेंज में। अभी मैं डिस्कस करूंगा उसके बारे में। फिफ्टी टू फोर हंड्रेड ये रेंज में भी क्या हुआ, अगेन इसमें भी फिफ्टी टू फोर हंड्रेड का लेवल जब तोड़ा, अच्छा खासा टूटा, फिर ये रेंज में आया, ये रेंज में आके काफ़ी देर कंसोलिडेट किया। मैंने वही चीज़ के बारे में अपडेट किया। टेन ट्वेंटी सिक्स पे ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड होल्ड कर रहा है मार्केट बार बार, मीन्स अब कोई भी बड़ा शॉर्ट पोजिशनल बेसिस पे पच्चीस पाँच सौ के नीचे ही बनेगा, ठीक है। टेन ट्वेंटी सिक्स अपडेट किया कि पच्चीस पाँच सौ के नीचे ही अब कोई शॉर्ट बनना है। फिर मार्केट ने टेन ट्वेंटी सिक्स पे ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड के आसपास ये था, कोशिश किया थोड़ा सा बाउंस करने का, फिर वापस इसको ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड को तोड़ा, फिर जब तोड़ा फिर से मूव, फिर सौ पॉइंट का इधर मूव, फिर उसके बाद और भी गिरा है, ऐसा नहीं है कि नहीं गिरा है, ठीक है।
और मैं बार बार क्या अपडेट कर रहा था, इलेवन ट्वेंटी ट्वेल्व पे भी अपडेट किया, कोई भी बुलिश ट्रेड ट्वेंटी एम ए फाइव मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर ही प्लान करेगा, नॉट बिफोर दैट। ये क्लियर था, कोई भी बुलिश ट्रेड प्लान नहीं करना जब तक twenty M A on five minute time frame नहीं टूटे। फिर इलेवन थर्टी एट पे मैंने अपडेट किया, शॉर्ट्स यहाँ पे बुक आउट कर सकते हैं। इलेवन थर्टी एट पे जब ये अपडेट किया उस समय fifty twenty five four hundred market था एंड निफ्टी बैंक में भी वहीं पे मार्केट था, ठीक है, वन सेवेंटी वन एट्टी के आसपास। अब देखिए क्या हुआ है उसके बाद, ऐसा नहीं है कि मार्केट और नहीं गिरा है, बट मार्केट ने काफ़ी देर यहाँ पे टाइम बिताया है। एंड इनफैक्ट ये भी हाल हुआ है कि पुट के प्रीमियम्स बढ़ ही नहीं रहे, बढ़ ही नहीं रहे। फिर जब वो थ्री हंड्रेड क्रॉस किया है ना, तब पुट के प्रीमियम्स बढ़े हैं, टुवर्ड्स एंड साइडवेज हो गए। तो कभी कभी जजमेंट लेना पड़ता है, लेकिन bank Nifty और फॉल दिया है तो यस ऑब्वियस सा बात है, अगर आप बोलेंगे कि पूरा रैली नहीं कैप्चर कर पाए तो नहीं कर पाए, लेकिन हर पॉइंट पे जजमेंट लेना पड़ता है। मेरा जजमेंट वहाँ पे वही था, ठीक है। और फिर मैंने ट्वेल्व थर्टी पे भी अपडेट किया, remember the golden rule specially for today, unless market moves over twenty E M A any bullish trade will be a hope trade. बार बार यही लिख रहा था, बुलिश ट्रेड मत लीजिए, होप ट्रेड है, होप ट्रेड है, होप ट्रेड है, नहीं करना है वो चीज़, ठीक है। फिर मैंने ये पूछा भी कि भाई सब लोगों ने एस आई पी बंद कर दिया है क्या, क्योंकि मंथली शॉर्ट्स में भी मेरा अच्छा पैसा बन गया है एंड बाई गॉड ग्रेस काफ़ी अच्छा खासा मतलब पैसा बना है, बट ठीक है कोई बात नहीं, होता रहता है, कभी आता भी है कभी जाता भी है। तो जिस दिन आता है उस दिन बहुत खुश नहीं होना चाहिए, जिस दिन आता है बहुत दुखी नहीं होना चाहिए। अब आते हैं कल के लिए क्या डिस्कशन रहेगा। टेलीग्राम ग्रुप पे कुछ डिस्काउंट तो लोग मांग रहे होंगे कि सर क्रैश किया है तो डिस्काउंट दे दो, तो एक काम करता हूँ, एनुअल ज्वाइनिंग फीस पे वो कुछ डिस्काउंट डाल देता हूँ, ठीक है। स्कैम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर कोड यूज़ कर लीजिएगा, तो उससे क्या होगा, एनुअल प्लान पे कुछ डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, अगर प्लान का लेने का मन हो तो। बेटर तो कहूँगा पहले छोटा मंथली वगैरह लेके ट्राई कर लीजिए। चलिए आते हैं कि क्या रहेगा अपना डिस्कशन, ठीक है। अच्छा उसके पहले थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम पे चीज़ें को दिखा दूँ आप। अगर ये वन डे टाइम फ्रेम देखेंगे हम, एक ही दिन में ट्वेंटी में भी तोड़ा है एंड अच्छा ये फाइव फिफ्टी सिक्स अभी दिख रहा है, ये जब मैंने सुबह देखा तो फाइव सेवेंटी का लेवल दिखा रहा था, तो फिर लगा था कि टूटेगा तो अच्छा ट्रेड देगा, बट डेढ़ सौ पॉइंट मिला ना four four hundred twenty four hundred तक, तो और कितना चेस करेंगे भाई, अब पता नहीं ना, लास्ट में पता चला ना इतना गिर गया, बात समझिए, ठीक है। अब ये ट्वेंटी इसके नीचे, अब ये नेक्स्ट टारगेट ये twenty five thousand sixty seven का ही है, क्योंकि वो हंड्रेड ई एम है, फिफ्टी ई एम है, अब फिफ्टी ई एम ए तोड़ेगा तो बड़ा टारगेट नीचे का ओपन होगा, उसके पहले नहीं होगा। मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक नेक्स्ट लेवल दिखाई देता तो है, बट एक पैटर्न आप नोटिस करिए, 25,000 गिर के 24,000, फिर वापस ऊपर गया, ठीक है, फिर नीचे, फिर ऊपर 26,000, फिर वापस, तो हज़ार पॉइंट बढ़ रहा है, सॉरी 2000 पॉइंट बढ़ रहा है, हज़ार पॉइंट गिर रहा है, 50%। अब प्रॉपर कहेंगे तो Technical Analysis के हिसाब से चल रहा है, बट उसके लिए पहले 25,170, 160 तक जाए। लेकिन मेरा मानना ये है कि ये अभी जो नेक्स्ट बाउंस अगर किया भी ना, तो फर्स्ट इसको हर्डल मिलना चाहिए 20 EMA पे, जो कि 550, 560 के पास है। तो वो डेली पोजीशन के हिसाब से तो वहाँ पे एक हर्डल आपका बन के आएगा। कब बन के आएगा पता नहीं, ध्यान रखिएगा। चलिए अब आते हैं छोटे टाइम फ्रेम पे। नीचे लास्ट में कंसोलिडेट किया है, मतलब यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा सेलिंग नहीं कर रहा था। और मैं यही रीज़न बता रहा हूँ आपको कि काफ़ी शॉर्ट्स नहीं बनाए हैं लोगों ने नेक्स्ट एक्सपायरी में। तो हमको लेवल्स क्या ध्यान रखने हैं, लेवल्स ध्यान रखने हैं हमको 25,235 का, इसके नीचे टूटा तो 25,100, 25,050 का लेवल, 50 या 25,000 राउंड नंबर भी टच कर लीजिए। अपसाइड में जब तक 25,300 के ऊपर नहीं निकले बुलिश व्यू मत लाइएगा। 25,300 के ऊपर निकलेगा ना तब yes 380 first level, 450 second level, eventual level 550 तक जा सकता है। 550 पे जाएगा ना तो डेली टाइम फ्रेम में चूंकि 20 EMA वहाँ पे, वहाँ पे लोग शॉर्ट बनाना शायद चालू करेंगे। तो मेरा तो रीडिंग यही कहता है, बाकी आपकी रीडिंग जो हो उसके हिसाब से मेरी वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा, पहला बात तो ये बता दूँ आपको, ठीक है। तो क्या ध्यान रखना अपने को, 235 नीचे में, 300 ऊपर में, जिस साइड मार्केट तोड़े डायरेक्शन का वेट करिएगा, अच्छा अपॉर्चुनिटी दीजिएगा। मैं क्यों बोल रहा हूँ कि लोग ज़्यादा ऐड, ऐड नहीं कर पाए, आप नोटिस करो 25,200 पे 33,000 क्वान्टिटी, 250 पे 17,000, टू थ्री हंड्रेड पे 57,000, 400 पे 81,000, मतलब इतना दूर दूर में पोजीशंस हैं लोगों की, पास पे कोई पोजीशन बना ही नहीं पाया है। रैदर आप नोटिस करो 25,500 पुट राइटर्स ज़्यादा हैं, तो लोगों के ना पोजीशंस अभी बने ही नहीं है bullish side, sorry bearish side के। तो बियरिश साइड का पोजीशन बनाने के लिए पहले मार्केट को बाउंस करना जरूरी है। अब कोई जरूरी नहीं कल ही बाउंस करेगा, बट आइडियली करना चाहिए, वो करेगा, उसके बाद लोग बुलिश पोजीशन बनाएंगे एंड फिर अच्छा खासा मूव आपको देखने को मिल सकेगा। तो उसके हिसाब से हम प्लान कर लेंगे, ठीक है। अब आते हैं कि क्या रहेगा bank Nifty के लिए लेवल। अब जब तक डेली एक्सपायरीज हैं तब तक देखते हैं क्या कब आएगा, क्या आएगा, क्या पता। जब तक है जीवन एंजॉय करिए। निफ्टी बैंक में 52,000 के पहले बुलिश व्यू मत लीजिए, 52 के ऊपर निकलेगा तो फिर 52 250 एंड फिर 52 400 की तरफ मूव करेगा, उसके पहले नहीं करेगा। नीचे की तरफ में क्या लेवल ध्यान रखना है, 51,800 का लेवल। 51,800 का लेवल टूटेगा तो ही आपको मूव मिलेगा टुवर्ड्स 51,600 का लेवल, फिर नेक्स्ट लेवल आपके लिए 51,250 का बन के आएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें डेली टाइम फ्रेम पे क्या हो रहा है। ये डेली टाइम फ्रेम पे कोशिश किया है कि ये अपने 50 डीएमए के नीचे चला गया।
इवेंचुअली 51,000 पे इसका 100 एम है एंड 100 एम ये मल्टीपल बार टेस्ट भी कर चुका है कुछ दिन पहले, तो ऐसा नहीं है कि डिफिकल्ट होगा वो उसके लिए चेस करना, कोई बड़ी बात नहीं आएगी। एंड फिर 200 एम तो हमारा 43,9,000 पे है। अभी मेरे को लगता है मूविंग एवरेजेस नीचे आने का टाइम आया है, आएंगे ये लोग भी आएंगे। bank Nifty में भी नोटिस करिए आप, 52,000 पे तो कुछ कॉल राइटर्स हैं, बट ये भी तो 200 पॉइंट ऊपर का ही लेवल है। एक्चुअल कॉल राइटर्स 52,500 पे हैं, तो ज़्यादा शॉर्ट पोजीशंस लोग क्रिएट नहीं कर पाए हैं। सब वेट कर रहे हैं कि एक बाउंस मिले तो क्रिएट करें। अब होगा क्या कि हर बाउंस पे लोग थोड़ा थोड़ा पोजीशंस क्रिएट करेंगे, बाउंस का लेवल पता नहीं होता ना किसी को, तो Nifty में दो ढाई सौ पॉइंट और bank Nifty चार पाँच सौ पॉइंट बाउंस होगा, उसमें शॉर्ट्स क्रिएट होंगे। फिर वो जो शॉर्ट्स क्रिएट होंगे वो पूरे मंथली चलेंगे, क्योंकि अब लोगों को ब्लड लग गया है मुंह पे। एंड बियर गैंग भी धीरे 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 क्लॉ बैक कर रहा है, ठीक है, क्योंकि आज जो पैसे बने हैं वो पैसे बियर गैंग हमेशा लूज करने को रेडी रहता है। एंड जब वो बियर गैंग लूज करने को रेडी है तो उस समय अच्छा पैसा आपका बन सकता है। तो देखते हैं कि क्या होता है। आते हैं Sensex में, बेकार इंडेक्स है, सत्रह सौ अठारह सौ पॉइंट गिर जाता है एक दिन में, मजाक मजाक में है। कल इसमें मार्क करिए एटी टू सिक्स हंड्रेड का लेवल, एटी टू सिक्स हंड्रेड के ऊपर निकलेगा तो 83,000 का फर्स्ट मूव मिल सकता है आपको आराम से। 83,000 के ऊपर निकलेगा तो और बुलिश हो जाएगा, वो ध्यान रखिएगा। डाउन साइड में क्या लेवल ध्यान रखना है, एटी टू फोर हंड्रेड का लेवल, एटी टू फोर हंड्रेड का लेवल टूटा तो 82,000 तक का लेवल ओपन हो जाएगा, प्ले कर लीजिएगा उसको। मिड कैप भी देख लेते हैं, बेचारा ये भी तो गिरा है, कंपेरेटिवली कम गिरा है। जब तक 13,000 रिकवर रिक्लेम नहीं करे बुलिश भी मत लीजिएगा। 13,000 के ऊपर निकलेगा तब 13,060, 13,120 का लेवल आपको मिलने का देखने को। डाउन साइड में थोड़ा सा ट्रिकी रहेगा, twelve nine forty, twelve nine forty के नीचे आया तो 12,850 तक मार्केट मूवमेंट कर सकता है, उसके लिए मेंटली प्रिपेयर्ड रहिएगा। मेजर स्टॉक चार्ट्स पे आते हैं। HDFC bank जब तक 1700 होल्ड किया था मार्केट बचा हुआ था, जैसे ही इसने तोड़ा कहानी खत्म हो गई इसकी। वन डे टाइम फ्रेम पे देखिए तो ये भी 50 में आ गया, बट यही रेंज से इसने ब्रेकआउट भी स्टार्ट किया था। तो मार्क क्या करना है, 1670 का लेवल नीचे में एंड ऊपर में मार्क करके रखना है 1700 का लेवल। जब तक ये नहीं, नहीं टूटे 1670 या 1700 तब तक कोई मूव नहीं मिलने वाला, ध्यान रखिएगा। एक्सिस बैंक 1190 के ऊपर जब तक नहीं जाए बुलिश व्यू मत लाइएगा। ICICI कंपेरेटिवली कम गिरा है आज, 1250 के नीचे आएगा तो ही वीकनेस है, नहीं तो नहीं है। बजाज फाइनेंस पता नहीं क्या हो गया अचानक से, बेचारा इतना टूट गया। 7400 के नीचे ही फ्रेश शॉट आएगा, उसके पहले नहीं आएगा। कंपेरेटिवली SBI आज नहीं गिरा है, 790 का लेवल जब तक नहीं तोड़े शॉर्ट मत करिएगा। इन्फी भी कुछ नहीं गिरा है।
नाइनटीन हंड्रेड एटीन एट्टी दोनों में से जो रेंज तोड़ेगा अच्छा मूव देगा। पता नहीं रिलायंस को क्या हो गया है, लगता है मिडिल ईस्ट से इनका सस्ता ऑयल आना बंद हो जाएगा क्या। टू हंड्रेड डेमा भी तोड़ के क्लोज किया। मैं यही दिखाना चाहता था कि डेली टाइम फ्रेम पे इसने इलेक्शन के समय भी ना, जून में जो हुआ कांड, उसमें भी टू हंड्रेड डेमा नहीं तोड़ा था, अभी तोड़ा है। एंड ट्वेंटी डेमा कट कर रहा है हंड्रेड डेमा को, तो ये साइंस तो नेगेटिव है, बट वही ट्वेंटी एट हंड्रेड जब तक नहीं तोड़े तो शॉर्ट मत करिए। एंड ऊपर में twenty eight twenty, but bullish इसमें कुछ तो गड़बड़ चल रहा है, क्या चल रहा है पता नहीं, जब होगा तो देखेंगे। एच यू एल ऊपर से अच्छा खासा करेक्ट हुआ है, बट ट्वेंटी डेमा के पास ही ज़्यादा दूर गया नहीं है। ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का बेंचमार्क मार्क कर लीजिए, उसके ऊपर है या नीचे उस बेसिस पे जज करिएगा। सिल्वर में क्या ध्यान रखना है अपने को, ठीक ठाक चल रहा है सिल्वर, नाइन्टी वन फाइव हंड्रेड के ऊपर जब तक है बुलिश व्यू इंटैक्ट है। गोल्ड का नवंबर फ्यूचर्स अगर देखें हम तो सेवेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड के ऊपर जब तक है बुलिश व्यू इंटैक्ट है। Natural gas bullish view intact रहेगा two twenty four two forty four के ऊपर। क्रूड जब तक सिक्स थाउजेंड के ऊपर है बुलिश इंजॉय करिए एंड ट्रेल करते जाइए। मिडल ईस्ट में जितना टेंशन चल रहा है सबसे ज़्यादा फायदा क्रूड को ही होना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।